Hello स्टुडेंट्सörenट्स, प्लांट टेक्सोनोई में आज हम वे फिर्मिटिवी को भी के पाहिए है और इसही की नाम वे स प्रिमिटिव गष्ट नाम है आप लोग देखना में इसमें जो फ्लावर्स लगए होते हैं floral axis में वो spirally arranged होते है spirocyclic कहलाते हैं इनके अंदर जो stemens होते हैं वो 15 to infinite stemens होते हैं multi-carpulary condition के साथ epocarpus condition इसमें होती है और खास कर जब हम इसके flowers की बात करते हैं उनके flowers में बहुत सारी variations मिलते हैं उसकी inflorescence में बहुत सारी variations है solitary auxiliary भी है तो solitary terminal भी है panicle भी है तो वो racine type की भी है इस तरह से बहुत सारे variations मिलते हैं लेकिन parent means sepals जो calyx हैं वो colored petal के जैसे हो जाना petaloid पर जैन्स ओफेस पर एक आउट डोट पेटल्स के अलार्जमेंट से हो जाना इस पर एक्टिनो मॉर्फिक जाइगो मॉर्फिक भी है इस तरह के primitive characters bentham and hooker के according most primitive order renails और most primitive family renonculacy है इस family के characteristic feature साथ अब लोग देखने हैं देखो रेनन कुलेसी जिसको हम buttercup family के नाम से जाने हैं क्योंकि buttercup plant किसका नाम है रेनन कुलस तो कहते हैं buttercup plant यह buttercup plant के लाता है इसी वजह से इस family को buttercup family के पहले चीज़ तो यह most primitive family है most primitive family दूसरी बात most lace में annual and perennial herbs है rarely लेकिन रेरली वुडी क्लाइबर भी इस में है लेकिन रेरली श्रब्स एंट्रीज है वुडी क्लाइबर्स में हम जैसे जिनको लाइनाज कहते हैं और लाइनाज में कोन आता है क्लिमेडिस कौन कौन से प्लांट्स मोस्टली आते हैं तो एक नाम सुनाओगा उप लोगोंने लार्कस पर देल्फीनियम कहते हैं और लेबरेट्री में जब प्रैक्टिकल्स में हम लोग देखते हैं फ्लावर डेस्क्रिप्शन और्नामेंटल प्लांट है इसी का करते हैं इसको लार्कस पर कहते हैं एनिमोन यह भी और्नामेंटल प्लांट है विंड फ्लावर कहलाता है इसके अलावा एकोनिटम इसी फैमली का मेंबर है नाइजेला इसी फैमली का मेंबर है थैलिक्ट्रम इसी फैमली का मेंबर है तो यह इंपोर्टन प्लांट्स है तो इस फैमली के है खाश्यत क्या है जब हम लोग इनकी लीव्स को देखते हैं तो यह एक्स स्टिपुलेट है सिंपल और कंपाउंड हो सकती हैं अंपाउंड में दे में भी पामेटली और में भी पिनेटली कंपाउंड लेकिन इंपोर्टन चीज क्या है इनका जो लीफ बेस है वो ग्रेमिनी फैमली के तरह सीथीं होता है सीथीं लीफ बेस है एक तो यह इंपोर्टन चीज धान में रखनी है एक जब इन्फोरिसेंस की बात होती है तो इसकी इन्फोरिसेंस शुलेट्री टाइप की भी और शुलेट्री में जैसा मैंने बताया एक्जिलरी और टर्मिनल दोनों टाइप की हो सकती है रैसीम टाइप की पैनिकल टाइप की यह इन्फोरिसेंस तरह तरह की होती है डैल्फीनिय में मोस्ट कॉमन जो हम प्रैक्टिकल में करते हैं वो रैसीम टाइप गुमलती है जब फ्लावर की बात होती है तो फ्लावर पैडिसिलेट्ट ब्रेक्टियेट्ट ब्रेक्टियोलेट् जाइगोमोर्फिक जैसे डैल्फिनियम में या फिर एक्टिनोमोर्फिक होते हैं हीपोलीनो स्टामेर्श पंतामेर्स और टत्रामेर्स गोसते हैं पंतामेर्स और टत्रामेर्स केलिक्स, नमबर ओप सेपलस फाइव, पोली सेपलस, पैटलोगट, पैटलोगट जैसे हो जाते हैं, और खासकर जब डेल्फिनियम की बात होती है, पोस्टिरियर सेपल, इस मोडिफाइड इंटू स्पर्ल, इसमें डेल्फिनियम, यह इंपोर्टन पॉइंट में से एक है, कि पोस्टिरियर सेपल के वो स्पर्ल में मोडिफाइड हो जाता है, वो एस्टाइवेशन, क्यों कंश्यद और बाकी में इंबरिकेट भी हो सकता है, इंबरिकेट एस्टाइशन, पैटल्स की जब बात होती है को रोला में, नॉम्बर ओपैटल्स फाइफ और फॉर क्योंकि वन पैटल इस हाइली रिदूस्ट इसलिए वो चार ही रह जाते हैं, इसमें भी खाश इंपोर्टनची इस पोस्टिरियरली प्लेस्ट टू पैटल्स, फूज्ट और मोडिफाइड इंटू स्पर, ग्र्मो पैटल्स हैं, वेलवेट इस्टाविशन, यह तो केलिक्षन को रूला की बात वी, जब हम एंडरोश्यम की बात करते हैं, देखो, तो नुममर फिस्तेमन्स 15, और मनी, 15, polyandrous, in delphinium, number of stemmins are 15 and grouped into 5 radial rows, इसका मतब हर एक में कितने हुए, 5 x 3, 15, each row contains 3 stemmins, bythicus, extrose होते हैं, जो गैनुशियम की बात होती है, तो नम्बर उफ कर्पर्स, 1, 2, देको, मोनो कर्पररी से, मुल्टी कर्पररी तक, अपोर्प Skype, आपोर्स कंदिय्शिए, मरिण बात होते हैं, यह हुँद टैशंट्डियम हराओ, लोल्य हराओ,undred हैं मुल्वलट्डियम हराओ,विल मुल्य हराओ, आपटारी से, तुखरोर्पर कार्पराओ, छोरोब।, लूपरी सीज़।, Fruit, follicles भी हो सकता है, echin भी हो सकता है, यह fruit की types है, अगर हम floral formulae की बात करें, देखो, bracteate यह रहा, bracteolate यह रहा, it may be, अगर delphinium के ही floral formulae को देखना है, तो यह gyomorphic, bisexual, k5, c4, mamosepalus, and androsium 15, polyandrous, gynosium single, ovary superior. जब हम इसका floral diagram बनाएंगे देखना, वो थोड़ा से important इसी ही हो जाता है, क्योंकि इस पर बनता है, और स्पर में खाशियत यह है, कि यह जो स्पर बना रहे हैं हम लोग, यह एक posteriorly placed sepal है, एक अकेला, जो इस तरह से बड़े इसमें modify हो जाता है, यह एक ही sepal है, यह modified हो गया इसमें, यह एक spur है, यह posteriorly placed एक sepal है, इसके बाद करें, यह देखो, यह यहां से कटम लोग करें, तो एक यह रख, सेपल, सेपल, एक एरा सेपल अक्के पास, एक सेपल लिए, उन्हों एक सेपल लिए, पर इस तरह से, प्यूंकेंशल एस्टाइबेशन भी हो गया, देखो, एक completely outside, यह भी completely outside, दो तो completely outside, दो completely inside और एक alternate, उसको कहते हैं, प्यूंकेंशल, यह तो सेपल हो गया है, जब petals की बात करते हैं, तो दो petals, देखो एक petal यह रख, और यह fused, दूसरा petal यह रख, यह तो दो petal हो, जो fused है, पॉस्टेरली प्लेस्ट, और एक यह petal, और एक petal यह रहा, एक reduced type का petal होता है, बहुत highly reduced, दिखता ही नही है, उसके बाद जब हम लोग इसका gynosium बनाते हैं, तो देखो यह रख, ओवरीगा TS, और ओवरीट की TS में एक ही कारपल और उस पे इस तरह से marginally placed, यह ovule, stamens, जैसा मैंने बताया, radial erase, जैसे एक यह, एक यह देखो, एक यह, एक यह, एक यह, इस तरह से, five rows में, और extrose type, यह, एक यह, डायरेक्ट संबाल की तरफ होगी एक्स्टोज में, यह बन गए three, यह बन गए three, इस तरह से arranged रहते हैं यह, stamens, five rows होगी, इस तरह का floor diagram होता है, डेल्फिनियम का, यह floor formula, और economic importance के नाम से जब आप लोग देखोगे, तो mostly इसकी economic importance में ornamental ही आते हैं, और ornamental में एक रेनल्कुलस की aquatics species हो चाहिए, रेनल्कुलस की sclerictus species हो चाहिए, aquaticus यह जो species है, इसमें हीट्रोफिली होती है, और हीट्रोफिली का मतलब आप बहुत अच्छे से समझते हैं, यह जो submerged leaves है, submerged, वो highly dissected होती है, highly dissected, और floating leaves, वो simple होती है, इस तरह से दो तरह के लिए उसकी वज़े से hydrophilic करते हैं, इसके लावा, nisella, econitum, climatis, neemoon, यह साथ और नमेंटर प्लांट है, और medicinal use में, nigella को जैसे medicinal use में भी काम में लेते हैं, इसको treatment में काम में लेते हैं, climatis में एक चीज़ और याद रखनी ही की है, कि इसका जो ption होता है, वो modify हो जाता तक tendril में, और खास चीज, persistent, style जैसे देखने को मिलती है इसमें, यह characteristic features, रेनन कुलेशी के, world characters, formula और डाइग्राउंड, के साथ यह family कतम होती है, thank you. ल्ट